हेलो गाईज, नमुश्कार दोस्तों, मैं देवा राचपूत, मेरे यूट्यूब चनल दिये सार देवा म्यूजिक में आप सभीगत स्वाउगत करता हूँ, जहां आपको मिलते हैं म्यूजिक से रेलेटेड वीडियो आज के इस वीडियो से मैं आपको सिखाने वाला हूँ किस तरीके से आप अपने मोबाइल का यूज करके अपने कीबोर्ड में टोन्स चेंज कर सकते हैं और यही आपका कीबोर्ड बिगिनर है, आपके कीबोर्ड के टोन्स की क्वालिटी नहीं है, बिगिनर क्वालिटी के ट तो मोबाइल से आप प्रोफेशनल टोन्स किस तरीके से अपने कीबोर्ट से प्ले गड़ सकते हैं यही सब चीजे आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ तो दोस्तो इन सबी चीज़ों को सिखने के लिए मेरे इस वीडियो को ध्यान से जरूर देखिए जरा सा बेस्के मत किजेगा और यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं पहली बार मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं तो जल्दी से मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर और मेरे इस वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट करना मत बुलिए चलिए अब हम जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ड करते हैं दोस्तों मुबाइल से टोन्स चेंज करने के लिए आपको क्या-क्या सेटप लगने वाला है वो सभी चीजे मैं आपको पहले बता देता हूँ सबसे पहले आपको चाहिए एक एंड्रोइड मुबाइल उसके बाद जो आपका कीबोर्ड है वो मिडि पोर्ट वाला होना चाहिए जिसमें मिडि यूएसबी पोर्ट हो दूसरी चीज यह होगी तेसरी चीज है यह प्रिंटर केबल इसको मैं आपको ध्यान से बता देता हूँ यह द्いき एक साइड है यूएसबी पोर्ट और डूसरी साइड है प्रिंटर वाला पोर्ट थीक है तो अब यह Ox थिसरी चीज यह प्रिंटर केबल इसके बाद चोथी चीज है यह OTG Connector यदि आपका Mobile C Type है या फिर कोई साभी Port वाला है तो उसमें यह OTG Connector चाहिए होगा आपको यदि ध्यान से आप इसको देख लिए यह है OTG Connector USB OTG Connector अब यह हमें लगा ले रहा है इस Printer Cable के USB Port है इस तरीके से हम इसको Connect कर लेंगे यह होगा Connect अब यह जो Printer वाला Port ही हम लगाएंगे अपने Keyboard में इस तरीके से Keyboard में होगा Connect अब यह केवल हम लगाएंगे Mobile में लेकिन उससे पहले आपको Mobile में एक Application Install कर लेना है कौनसी Application वो मैं आपको पता देता हूँ दोस्तों उस Application का नाम है ORG 2020 2022 यह Application आपको Play Store में मिल जाएगा इसको आपको Download कर लेना है आप चाहो तो इस ORG एप को Purchase भी कर सकते हो उसमें आपको इसके सारे Features मिल जाएंगे यदि आप Purchase नहीं करते हो तो थोड़ी थोड़ी देर में आपका Media Disconnect होने लगेगा ठीक है अब यहां पर हमने ORG 2022 ओपन कर लिया है ओपन करने के बाद हम इस केबल को Mobile से Connect करेंगे ठीक है का Option दिखाई देगा स्क्रीन के Left Side में उस पर आपको क्लिक करने के पाद है इस डिस्प्ले पर लिखा है Connect उस Connect पर आपको क्लिक करना है और कुछ नहीं करना है Connect पर क्लिक किया अब देखिए यह पूछ रहा है क्लिक करके मतलब जैसे ही मैं पिन लगाऊंगा यह केबल लगाऊंगा तो ओपन हो जाएगा अब देखिए स्क्रीन चोटी हो गए आप बहुत सारे बटन आने लगए क्योंकि हमारे कीबोर्ड में 61 कीज है अब यहां पर ध्यान से देखिए मैं यह की प्रेस करूंगा तो यहां पर भी चलती हुए देखिए अब यहां पर हमें चीज ध्यान देनी है कि जो बेंट on Must Magic रुर्ड होगी इस pers.... नक्रає्ण से तो यह है तो यह तो इसका हम लगा देते हैं इस तरीख से यहां पर कि मैं अब यह केबल कर दिया मोदगावर्य स्पीकर तर। अब देखिए यह एप भी चालो हो गया है speaker connect हो चुगा है अब keyboard में play करूँगा तो यहाँ पर play होगा ठीक है देखिएगा लेकिन अभी एक चीज आपको ध्यान रखना है यहाँ पर flute select है मैं keyboard का voice कर देता हूं down वरना double voice हैं यह मैंने keyboard का voice down कर दिया मोबाइल से थोड़ा सा बढ़ा देते हैं sound ठीक है अब यहाँ सबसुआ उपर flute पर जहां लिखा था वहाँ मैंने click किया अब सबसुआ प्यानो यहाँ पर मैंने लगाया प्यानो ठीक है अब इसको मिहाँ पर रख देते हैं मैं आपको ले करके बता देता हूं प्यानो का tone किस तरीके का tone आता है द्यान से सुनिएगा कि कि अफिक बढ़िया प्यानो का टोन इसमें आ रहा है अब वह कीबोर्ड का भी टोन में आपको सुना देता हूं प्यानो का ठीक है इसका वोईस में कर देता हूं डाउन यह डाउन हो गया आप इसपीकर में साउड़ नहीं आएगा अब की बोर्ड का साउड़ आएगा इसका प्यानो आप सुनिए इसका प्यानो नियुक्त टिक है अब इसको बंद कर लेते हैं अब मोबाइल का प्यानो चालू कर देते हैं यहां पे अभी आप प्यानों पे आपको पेडल चालू करना होगा तो मैं जाता हूं इफेक्ट में और इसका उपर पेडल ये इसको चालू कर देता हूं अब इसका टोन और भी प्यार आएगा सुनिये काफी बढ़िया सांद आ रहा है आपको ये तो हो गया कनेक्ट ठीक है सिर्फ अभी हमने मोबाइल से कीबोर्ड को कनेक्ट किया है टोन्स चेंज कैसे करना है ये चीज मैं आपको पता देता हूं अब यहां पर नीचे आपको एक आप्शन दिख रहा होगा कीबोर्ड सेट ये देखिए कीबोर्ड सेट को मैंने स्लेट किया तो उस पर लाइट चलो गई अब देखिए यहां जो कीज है यानों के कीज जो पनीवी है इसके ऊपर आपको एक दो तीन चार पांचे साथ आट नो दस ग्यारा बारा बारा पैड टाइप के दिख रहे हैं यह बारा पैड आपके रजिस्ट्रिशन बैंक यहां पर आप टोन्स सेव कर सकते हो जैसे कि यहां पर मैं लगा लेता हूं इस्ट्रिंग इसमें पैडल बंद करना होगा इस्ट्रिंग पर जैसे कीबोर्ड में आप सारी सेटिंग करते हैं वैसी इसमें आपको सारी सेटिंग करना है और कुछ भी नहीं करना है ठीक है अभी मैंने इस्ट्रिंग यहां पर सेलेक्ट किया हुआ देखिए आप मैं चाहता हूँ इस इस्ट्रिंग को यहां जो पहला पैड है इस पे सेप कर दों थाकि आगे कभी भी मैं पैड दबाऊं और इस्ट्रिंग लग जाए तो मैं उस पैड को दबा कर रखूँगा तो देखी यहां पे लिखाया change stereo string change मतलब मेरा string है जो एक नमबर पे आ गया यह देखी आपको दिख भी रहा होगा संतूर के पास में string ठीक है अब मैं चाहता हूँ कि प्यानो लगाऊं और प्यानो में save कर दूँ मेरे इसाथ से दो नमबर पे जहां पे संतूर में नहीं क्या हुआ है संतूर लिखा है अब उसी को मैं दवा के रखूँगा तो यहां पे प्यानो आ गया अब यहां चेंज करता हूँ string लगाता हूँ तो one tap string लग गया फिर one tap प्यानो लग गया तो जैसी भी setting effects लाप डालेंगे सेव हो जाएगा ठीक है अब यहां पे मैंने प्यानो लगाया अब मैं चाहता हूँ कि इसके पास में मैं सितार का टोन या फिर शेहनाई का टोन सेव करूं तो यहां पर मैं लगाता हूँ शेहनाई आप दोस्तों इसमें आप बहुत ही ज्यादा इंस्ट्रॉमेंट डाउनलोड कर सकते हो और खोटका इंस्ट्रॉमेंट बना सकते हो सेमपल्स को यूज करके यहां पर शेहनाई देखते हैं शेहनाई कहां पर है तो string string यह है शेहनाई अब यहां पर शेहनाई लग चुकी है यह शेहनाई लग गयी अब में चाहता हूँ इस शेहनाई को मैं गेटार की जगे सेफ कर दो जो प्यानों के पास में गेटार का पैड है यहां पर मैं इसको दवा कर रखता हूँ यहां पर शहनाई चेंज दिखा हुआ आ गया मतलब वहां पर शहनाई सेव हो गये अब दोस्तों यहां भी यहां आप इस एप को close कर देते हो ठीक है तो फिर क्या होता है देखिए इस एप को मैं कर देता हूँ close कि यह एप हो गया क्लोज अब उस एप्लिकेशन को आप फिर से खोलोगे कि एप ओपन हो गया अब फिर से आपने अधी मिडिक अनेट किया तो आप वो जो आपने टोन सेफ किये थे इस ट्रीन प्यानो शेहनाई वो सब उड़ गया क्यों उड़ गया क्योंकि जो बेकप मैंने बनाया उसको मैंने सेफ नहीं किया अगर उसको से किसे करते है ता कि हुँर हवें लगा है कभी बुटे न हम क्या करेंगे जैसे कि हम इस ट्रिंग एक नंबर पर सेव कर देते हैं यह लगा पर से यह से वोगया अब इसके बाद हम लेके आते हैं शेहनाई जो मैंने लगाई थी यह शेहनाई ठीक है अब शेहनाई को फिर तीन नंबर पर तो यहां पर हमारा सबसे पहले सेव म्यूजिक सेव सेट सेव एज डिफोल्ट सेट यह तीसरे नंबर का बटन है जो आपको क्लिक कर देना है तीसरे नंबर के ओप्शन पर ठीक है इसको मैंने क्लिक किया अब यह प्रोसेसिंग हुई और यह हो जाएगा सेव अब मैं एपको क्लोज भी कर देता कि अब यह पोपन हो गया है यहां पर सब्सक्राइब कर देता हूं यह मीडी कनेक्ट हो गया अब देखो सबसे बहले स्ट्रिंग प्यानो फिर शेहन आई अब यही हमारे सिक्वेंस से चेंज नहीं हुआ तो इसी तरीके से आप बहुत सारे टून्स डाउनलूड कर सकते हो खुद के सेंपल से भी आप बना सकते हो टोन्स जितने आप क्रेटिविटी करोगे उतना अच्छा टोन आपके इसमें प्ले होगा अब यह मैंने बेंजो गेरा और भी टोन्स बनाई हुए हैं जो मैं देरे देरे आपको आगे के वीडियो में बताता जमगा दोस्तों आज आज कर यह वीडियो आपको कैसा लगाईए इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में